हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, नमस्ते, सलाम। कैसे हैं आप लोग? तो दोस्तों आज के वीडियो में मैं आप लोगों को बहुत ही ज़रूरी बातें बताने वाला हूं। Saudi Arab आने वाले हैं या किसी भी विदेश जाने वाले हैं गल्फ़ कंट्री में, तो ये वीडियो पूरी लास्ट तक देखिएगा। अच्छी जानकारी के साथ साथ आप लोगों को 3-4 ऐसे काम भी बताएंगे जिस काम में आपको अच्छी खासी कमाई होगी। और दोस्तों वीडियो के लास्ट में एक ऐसा काम बताने वाला हूं जिस काम को करके इस तरह पैसा आप कमा सकते हैं। अगर आप लोग हमारे काम में आएंगे तो आपको ज़्यादा कमाई नहीं होगी, तो इसलिए आप लोग हेल्परी में आने की कोशिश ना करें। जब भी विदेश जाने के लिए सोचें तो कोई अच्छा सा काम सीख करके जाएं, ऐसे में आप विदेश जाने के लिए ना सोचें। मैं पहले जब Saudi Arab नहीं आया था तो मुझे इस चीज़ की कोई जानकारी नहीं थी कि Saudi Arab में किस काम में कितना कमाई होता है, किस काम को करने के लिए जाएंगे तो हमें अच्छी खासी अर्निंग होगी। ये चीज़ मुझे नहीं पता था। यहाँ आने के बाद से पता हुआ कि इस काम में ज़्यादा कमाई होता है और इस काम में ज़्यादा कमाई नहीं होता है। अगर आप Saudi Arab हेल्परी में आएंगे तो आपको रोड साफ करने के लिए मिल जाएगा, उसके बाद से आपको खजूर में पानी चलाने के लिए मिल जाएगा, बकरी चराने के लिए मिल जाएगा, भेड़ चराने के लिए मिल जाएगा, उसके बाद से घरों का साफ सफाई करने के लिए मिल जाएगा। योगा मैंने इससे पहले एक वीडियो बना दिया है कि ऊंट बकरी चराने वाले लोग अकेले अकेले जंगलों में, पहाड़ों के बीचों में रहना पड़ता है। तो इसीलिए मैं चाहता हूं कि आप लोग कोई भी Saudi Arab या किसी भी गल्फ़ कंट्री में जाएं तो आप लोग किसी न किसी काम को सीख करके ही जाएं, बिना काम को सीखे ना जाएं। दोस्तों मैं ये नहीं चाहता हूं कि और भी कोई हेल्परी में Saudi Arab आए। यहाँ पर मैंने लोगों का ज़िंदगी देख लिया है कि लोग कैसे जी रहे हैं, इसीलिए मैं चाहता हूँ कोई भी हमारे इंडिया का यहाँ पर आकर के फंसे ना। दोस्तों अगर Saudi Arab में आपको अच्छी कमाई करना चाहते हैं, एसी टेक्निकल का अगर काम सीख करके आ रहे हैं तो आपको अच्छा खासा अर्निंग होगा, 50 से 60 हज़ार रुपया बड़े आराम से कमा सकते हैं। अगर आप आज़ाद वीज़ा में आते हैं, आज़ाद वीज़ा जैसे कि घूम करके करने वाला आज़ाद वीज़ा में आएंगे तो आज़ाद वीज़ा में लाखों रुपया भी कमा सकते हैं। लेकिन अगर किसी कंपनी में फिक्स आएंगे तो 50-60 हज़ार आराम से कमा लेंगे। उसके बाद से प्लम्बर, पाइप फिटर जो कहा जाता है, जैसे कि पाइप सेट होता है, टंकी वगैरह में पाइप सेट होता है, उस काम में भी अगर आ रहे हैं आप तो आपको आराम से 50-60 हज़ार कमाएंगे। लेकिन उस काम में अगर उस काम में भी आज़ाद वीज़ा में आएंगे तो आप एक्स्ट्रा कमाएंगे। कम मतलब कि अगर कंपनी के माध्यम से आ रहे हैं तो जितना कमाएंगे, आज़ाद वीज़ा में अगर आएंगे तो उससे 2 गुना 3 गुना कमा सकते हैं, क्योंकि घूम करके कमाना रहता है और उसमें कोई फिक्स नहीं होता है कितना कमाई हो सकता है। कहीं ऊपर भी काम करने के लिए मिल जाएगा। जैसे कोई बुला दिया कि मेरे पास एक एसी ख़राब हुई है बना दो, तो उस एसी को बना देंगे तो आपका एक्स्ट्रा कमाई हो जाएगा। तो इसलिए आज़ाद वीज़ा में कुछ ज़्यादा कमाई होता है। उसके बाद से दोस्तों अगर आप ड्राइवरी में आ रहे हैं तो हाउस ड्राइवर को छोड़ करके, जैसे कि हाउस ड्राइवर होते हैं तो हाउस ड्राइवर हेल्पर सब एक ही सैलरी है। तो हाउस ड्राइवर को छोड़ करके अगर हाईवी गाड़ी चलाने के लिए आ रहे हैं, जैसे कि जेसीबी हो गया, ट्रक हो गया, उसके बाद से कोई सा भी मतलब बड़ी गाड़ी अगर आप चलाने के लिए आ रहे हैं तो उसमें भी आप अच्छी खासा कमाई कर सकते हैं। और दोस्तों अगर आप मिस्त्री हैं, अगर कोई मिस्त्री आ रहा है Saudi Arab में जोड़ैया का काम करने के लिए, तो वो भी लाखों रुपया महीने का कमा सकता है, क्योंकि मिस्त्रियों का यहाँ पर दिहाड़ी 200 रियाल होता है। तो 200 रियाल का मतलब इंडिया का आप कम से कम 4000 रुपया पकड़ लीजिए। तो अगर 4000 इंडिया का पकड़ेंगे तो आप महीने का जोड़ लीजिए कितना हो रहा है। उसके बाद से दोस्तों अगर आप किसी होटल्स वगैरह में अगर काम के लिए आते हैं तो होटल में भी काफ़ी ज़्यादा कमाई होता है, क्योंकि होटल में जो सैलरी होती है, सैलरी के बाद से टिप मिलता रहता है। मान लो 10 रियाल 20 रियाल आकर के अगर देते रहते हैं लोग, तो जितने गेस्ट आते हैं अगर 10-20 रियाल करके भी देते हैं तो आपका काफ़ी इनकम हो जाएगा। तो टिप उसमें मिलता है, जितना सैलरी होता है उतना उतना भी टिप मिल जाता है कभी कभी। तो इसलिए आप अगर होटल में भी आ रहे हैं तो होटल में भी आपको अच्छी खासी कमाई हो जाएगी। उसके बाद से दोस्तों मैं बता दूं कि अगर आप वॉशरमैन यानी गाड़ी का धुलाई करने के लिए आ रहे हैं, धुलाई सेंटर पे धुलाई करने के लिए अगर वीज़ा आपको मिल जाता है तो आप धुलाई करने के लिए उसमें भी टिप मिलता है, जितना मतलब सैलरी होता है उतना उतना टिप मिल जाता है। तो इन सारी कामों में अच्छी खासी कमाई है। अगर आप भी आना है तो इन्हीं सारी कामों में आइए, नहीं तो हेल्परी में आप बिल्कुल मत लगाइए, क्योंकि दोस्तों मैं भी अगर दोबारा आऊँगा तो हेल्परी में नहीं आऊँगा, किसी काम में ही आऊँगा। तो इन सारे काम का जानकारी मुझे देख करके मिला है, क्योंकि मिस्त्री वाले, मेरे मालिक का घर बन रहा था तो मिस्त्री वाले से पूछे, उसके बाद से हमारे मालिक के ही घर पे एसी बनाने वाले आए थे, तो वो तो हमारे यहाँ से थे, तो उनसे भी पूछे थे और भी अगल बगल में जाकर के ऐसे पूछते रहते हैं। दोस्तों मैं वीडियो नहीं बना पाता हूँ उन लोगों के साथ, क्योंकि यहाँ का जो नियम कानून है कुछ अजीब है। जैसे कि वीडियो बनाते समय कोई पीछे आदमी नहीं आना चाहिए, लोकल का आदमी या औरत, क्योंकि उससे परमिशन लेना पड़ेगा। इसलिए मैं पब्लिक में वीडियो नहीं बनाना चाहता हूँ। जो भी जानकारी रहता है मैं एक जगह से दे देता हूँ। और दोस्तों वीडियो के स्टार्टिंग में मैंने आपसे बताया था कि एक ऐसा काम मैं आप लोगों को बताने वाला हूं जिस काम को करके एक्स्ट्रा पैसा कमा सकते हैं। यानी कि किसी काम को आप Saudi Arab में या किसी गल्फ कंट्री में कर रहे हैं, उसके बाद से भी आप उस काम को करके एक्स्ट्रा पैसा कमा सकते हैं। तो वो काम है सोशल मीडिया। जैसे कि आप फेसबुक पर भी काम करके पैसा कमा सकते हैं और यूट्यूब पर भी काम करके पैसा कमा सकते हैं। तो दोस्तों ये जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। हाँ तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आप लोगों को ये जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर ये जानकारी आपके काम की हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर दीजिएगा, ताकि मैं इस प्रकार का और भी आप लोगों के लिए वीडियो लेकर के आता रहूं। ओके दोस्तों, अभी के लिए बाय बाय, फिर मिलेंगे आपसे किसी अगले वीडियो में।
वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। इसी तरह से आप मेरा सपोर्ट करते रहिए। वीडियो को बनाने में काफ़ी टाइम लगता है और काफ़ी मेहनत लगता है, इसलिए आप लोग मेरा सपोर्ट ज़रूर कीजिए। Thank you so much.